आज मैं आपके साथ lasuni methi की रेसिपी शेयर करने जा रहा हूँ। इसको थोड़ा सा अलग तरीके से बनाया है, तो आप मेरा वीडियो शुरू से एंड तक देखते रहिए। जब भी आप मेरा वीडियो देखें तो उसके ऊपर प्ले आइकॉन बटन आता है, आप वहां से प्रेस करके और भी रेसिपीज़ देख सकते हैं। मैंने और भी रेसिपीज़ के वीडियो के लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हुए हैं, जिसको आप प्रेस करके और भी रेसिपीज़ देख सकते हैं। यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए। जब भी आप मेरा वीडियो देखें तो उसके नीचे छोटी सी बेल आइकॉन की घंटी आती है, उसको आप प्रेस कर लीजिए, जिससे आपको मेरी नई रेसिपी का नोटिफिकेशन मिल सके। तो आइए बनाना शुरू करते हैं। 200 ग्राम methi ली है। अगर इसमें थोड़े बड़े डंठल है तो उनको निकाल दीजिए। उसके बाद मैंने नॉर्मल पानी में अच्छी तरह से 3 से 4 बार धो लिया था, जिससे इसमें जो मिट्टी है वो निकल जाए। धोने के बाद इसको छलनी में कम से कम 15 से 20 मिनट के लिए रख दिया था, जिससे इसमें जो एक्स्ट्रा पानी है वो निकल जाए। पैन में 1 टेबलस्पून तेल ऐड करेंगे, अच्छी तरह से गर्म होने देंगे। अगर आप चाहें तो तेल की जगह घी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। 8 से 9 साबुत लहसुन की कलियां ऐड करके थोड़ा सा भून लेंगे। तो आप देख पा रहे हो लहसुन में हल्का सा गोल्डन ब्राउन कलर आना शुरू हो गया है। जब इसको फ्राई करें तब कंटिन्यू स्टर करना है, नहीं तो लहसुन जल जाएगा। सारी methi को ऐड कर लेंगे। तो आप देख पा रहे हो जैसे हम methi को डालते हैं तो पैन भरा सा लगता है, लेकिन जैसे हम इसको थोड़ा सा सौते करेंगे तो ये बिल्कुल श्रिंक हो जाएगी, यानी बहुत ही कम क्वांटिटी में हो जाएगी। मिक्स करना है, करीब 2 से 3 मिनट के लिए सौते करेंगे। गैस फ्लेम को मीडियम टू लो रखना है। तो आप देख सकते हो methi अब सौते होने के बाद बहुत ही कम क्वांटिटी में रह गई है। अब गैस को बंद कर देंगे, साइड में रख देंगे। 2 टेबलस्पून रोस्टेड की हुई मूंगफली, 1 टेबलस्पून सफ़ेद तिल, 1 चम्मच बेसन ऐड करेंगे। थोड़ा सा पानी ऐड करके अच्छी तरह से पीस कर फाइन पेस्ट बना लेंगे। अगर बैटर थोड़ा सा थिक हो तो आप अपने हिसाब से थोड़ा सा पानी ऐड कर लीजिए और पेस्ट बना लीजिए। तो आप देख सकते हो अच्छी तरह से पेस्ट बन गया है। पेस्ट को एक बाउल में निकाल देंगे। 2 चम्मच तेल ऐड करेंगे, अच्छी तरह से गर्म होने देंगे। अगर आपको तेल कम पसंद है तो आप अपने हिसाब से थोड़ी सी कम क्वांटिटी ऐड कर लीजिए। तेल अच्छी तरह से गर्म हो गया है। आधा चम्मच जीरा ऐड करेंगे, 10 से 15 चॉप की हुई गार्लिक ऐड करेंगे। हम lasuni methi बना रहे हैं तो गार्लिक की थोड़ी ज़्यादा ही मात्रा रखनी है। Medium to low gas flame पे गोल्डन ब्राउन कलर आने तक फ्राई करेंगे। दो साबुत लाल मिर्च कंटिन्यू मिक्स करते रहना है जिससे गार्लिक जले नहीं। तो आप देख रहे हो गार्लिक अच्छी तरह से गोल्डन ब्राउन कलर में हो गया है। एक फाइन चॉप किया हुआ प्याज ऐड करेंगे। अच्छी तरह से दो से तीन मिनट के लिए सौते कर लेंगे जिससे प्याज का जो कच्चापन है वो निकल जाए। प्याज को अच्छी तरह से पका लिया है, इसका जो कच्चापन है वो निकल गया है। दो चॉप किए हुए टोमेटो ऐड करेंगे। करीब एक मिनट के लिए पकाएंगे जिससे टोमेटो थोड़े से सॉफ्ट हो जाए। जब हमारी lasuni methi बनकर तैयार होगी तो इसमें हल्का सा प्याज का मीठापन आएगा, क्योंकि प्याज को हमने हल्का सा सौते किया है, इसको गोल्डन ब्राउन कलर में नहीं किया है। जो हमने पेस्ट बनाया था उस पेस्ट को ऐड करेंगे। मिक्स करके करीब एक मिनट के लिए पकने देंगे, क्योंकि इसमें हमने बेसन डाला हुआ है तो बेसन को पकने में थोड़ा सा समय लगता है। पेस्ट डालने के बाद थोड़ा सा पका लिया है। एक चम्मच लाल मिर्ची पाउडर ऐड करेंगे। स्वाद के अनुसार नमक ऐड करेंगे। नमक कम ही डालना है क्योंकि methi भी कड़वी है। आधा चम्मच धनिया पाउडर, थोड़ी सी हल्दी, मिक्स कर लेंगे। गैस फ्लेम को लो ही रखना है। इसमें बेसन है तो ग्रेवी बहुत ज़्यादा थिक होगी। तो आप देख पा रहे हो ग्रेवी थिक है। इसमें आधा कटोरी गर्म पानी ऐड करेंगे, मिक्स कर लेंगे और उसके बाद आठ से नौ मिनट के लिए धीमी आंच पे पकने देंगे जब तक इसके ऊपर रोगन नहीं आ जाता है। तो मसाला अच्छी तरह से पक गया है, उसके ऊपर रोगन आ गया है। जब भी ग्रेवी बनाएं तो बीच-बीच में चलाता रहना है जिससे नीचे लगे नहीं। सौते की हुई methi ऐड करेंगे। मिक्स करके धीमी आंच पे एक मिनट के लिए पकने देंगे। अगर ग्रेवी थोड़ी सी थिक है तो आप गर्म किया हुआ पानी ऐड कर सकते हैं। methi को मसाला के साथ करीब एक मिनट पका लिया है जिससे मसाला methi के अंदर अच्छी तरह से लपट जाए। तो आप गैस को बंद कर देंगे, गर्मा-गर्म सर्व कर देंगे। आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी, आपका अनुभव मेरे साथ ज़रूर शेयर कीजिए। तो मेरा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। फिर मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी के साथ।